Very good evening dear students, welcome to Adda247. This is mentor Saurabh Singh. I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन भी जबरदस्त चल रही होगी। आज है 28 अप्रैल और आज है SBI Clerk crash course batch का Day 2, मतलब कि आज से ताबड़तोड़, मतलब कल से ही स्टार्ट हो चुका है और आज से आगाज हो चुका है जबरदस्त तैयारी का, जिसमें आशा ये रखता हूं मैं कि भाई मैक्सिमम स्टूडेंट क्वालिफाई करेंगे प्री एग्जामिनेशन, और उसके बाद साथ ही साथ इस प्रिपरेशन में जो आपका साथ दे रहे हैं हम, अ, SBI Clerk के प्री प्रिपरेशन को लेके, यहां पर उसी वक्त आप मेंस की तैयारी में भिड़े होंगे। अपने 24 घंटे में से 2-4 घंटे का वक्त निकाल के अभी से ही मेंस पे काम करना शुरू कर दीजिएगा। मैं बस यही कहूंगा, because मेरा अल्टीमेट गोल है ये, हम पूरे, हम सबका अल्टीमेट गोल ये है कि हम लोग मेंस तक पहुंचे और मेंस को क्वालिफाई भी करें। ठीक है, सो I think, uh, session start करना चाहिए। दिख रहा होगा आपको 45 डेज क्रैश कोर्स में आज Day 2 है reasoning का, और जबरदस्त तरीके से काम करना शुरू करना है। और जो बच्चे नए हैं चैनल पर सबसे पहले, सबसे पहले वो सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ताकि इस तरह का डेली का डेली आपको जो इन्फॉर्मेटिव सेशन हो, प्रोडक्टिव सेशंस हो, आपको मिलता रहे। ठीक है, तो सब्सक्राइब करना आपका परम कर्तव्य है चैनल पर अगर नए हैं तो, और पुराने हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि इन्फॉर्मेशन इस तरह के वीडियोस के आपके मिलते रहें। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं मोटिवेशनल वर्ड से, because वो वर्ड मैं हर दिन लेके आया करता हूं ताकि आपको थोड़ा मोटिवेट कर सकूं, थोड़ा सा आप एनर्जी में आ जाएं और फिर काम, काम करना शुरू करेंगे। मैंने होमवर्क भी दिया था लास्ट क्लास में, मुझे याद है कल के क्लास में मैंने होमवर्क दिया है और उस होमवर्क क्वेश्चन में आप सबने बहुत अच्छा पार्टिसिपेट किया। आप में से बहुत सारे बच्चों ने ऑफकोर्स वहां पे आंसर किया है। सो आगे बढ़ता हूँ और शुरू करता हूँ इस मोटिवेशनल वर्ड से। इस मोटिवेशनल वर्ड में क्या लिखा गया है? Always believe that something wonderful is about to happen. ये इसलिए बोला गया है क्योंकि आप पॉजिटिव रहें, मतलब अगर आप कॉन्सेप्ट वाइज आप दिमाग से अगर पॉजिटिव रहेंगे तो ऑफकोर्स आप जबरदस्त आउटपुट निकाल सकते हैं। समझ रहे हैं? अगर आप दिमाग में ही रखें कि यार पता नहीं क्या होगा, वैकेंसी ये है, एग्जाम इतना टफ है, इतने सारे लोग बहुत पहले से तैयारी करते हैं उनका नहीं होता है, ये बहुत सारे दिमाग में बातें हैं। लेकिन आपके सामने आपका टारगेट होना चाहिए कि भाई पिछले 2-3 वर्षों का कट ऑफ ये रहा है प्री परीक्षा में और मेंस में ये रहा है, उस नंबर के पीछे भागो। उस जो मार्क्स जो आता है ना, 78 नंबर कट ऑफ गया या फिर 76 नंबर कट ऑफ गया या 70 नंबर जिस स्टेट का कट ऑफ गया जिसका 68 कट ऑफ गया, उस स्टेट में पर्टिकुलरली उससे 5-7 नंबर बढ़ा के अपना टारगेट सेट कर लो और दौड़ना शुरू कर दो। उसके पीछे चैप्टर वाइज काम करना शुरू करो। चैप्टर वाइज का मतलब यह है, सभी हम फिलहाल जो बच्चे फ्रेशर हैं, जो बच्चे रिपीटर्स हैं, वो यहां से इस क्रैश कोर्स से ये देखा करो कि उस चैप्टर में जो जैसे मान लो कोई बिगिनर बच्चा है वो चैप्टर वाइज सॉल्व कर रहा है, उसको यहां पे आके देखना चाहिए इस बैचेस में कि क्या रफ्तार होनी चाहिए। Because सारा खेल प्री का एग्जामिनेशन की बात करें तो रफ्तार का है, मतलब कि अगर देखा जाए तो 20 मिनट, महज 20 मिनट में आपको 35 सवाल सॉल्व करने होंगे reasoning के। तो ऑफकोर्स एक्सपेक्टेशन तो ये रहेगा यार कि बहुत तेजी से काम कर रहे हैं हम लोग, बहुत इस तरीके से अप्रोच सीखें सवालों को सॉल्व करने का कि हम बेहतर से बेहतर आउटपुट निकाल सकें। शुरू करते हैं होमवर्क क्वेश्चन के साथ। मतलब आज का जो सेशन होगा वो शुरुआत होगा होमवर्क क्वेश्चन के साथ। पहले होमवर्क क्वेश्चन की बात करते हैं। जो बच्चे होमवर्क क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं बहुत बढ़िया, आप क्रॉस चेक कर लीजिएगा आपका आंसर क्या रहा, और उसके बाद आ, मैं भी सॉल्व कर रहा हूं सवाल को। जो सवाल मैंने दिया था यहाँ पर, ये होमवर्क क्वेश्चन था आपका। इस सवाल को मैंने हिंदी में भी रखा था, लेकिन अभी मैं हिंदी का हटा देता हूँ, डायरेक्टली मैं सॉल्व करता हूँ सवाल को, बिकॉज ये सवाल ऑलरेडी आपको कल के क्लास में मैंने होमवर्क के तौर पर दे दिया था। ठीक है, so I will just solve the question. आप देखिए एक बार और समझिएगा यहाँ पर कि इस जो सवाल जो यहाँ पर रखा गया है इसको किस टाइप का क्वेश्चन कहते हैं, बिकॉज पजल्स के बहुत सारे टाइप हैं और आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि ये कौन सा टाइप का सवाल है, और you should know all the variety of questions. Identify करना बहुत जरूरी है कि भाई ये सिलेक्शन बेस्ड पजल है, ये क्लासिफिकेशन पजल है, ये डे बेस्ड पजल है, ये मंथ बेस्ड पजल है, ये स्केड्यूलिंग वाला पजल है। So all sort of puzzle should be, variety of puzzle should be there in your mind to solve the question within line time limit, because पहले से दिमाग क्लियर रहेगा भाई ये तो सवाल हो जाएगा। जैसे यहां पर इस सवाल की बात करें तो बोल रहा है ये सेवन पर्सन यहां पर है, <clears throat> एच आई जे के एल एम, मतलब कितने लोग हैं यहां पर भाई, चार तीन सात लोग हैं, और ये सभी लोग डिफरेंट डिफरेंट मूवीज पसंद करते हैं, एवेंजर्स, एडमायरल एंड एंटमैन, ये तीन मूवी पसंद करते हैं। सात लोग हैं और तीन मूवी है, मतलब ये क्या हो गया, वेरिएबल्स में कमी हो गई। इसका मतलब क्लियर है कि सवाल जो है ये सिलेक्शन बेस्ड क्वेश्चन है। क्या बोलते हैं, सिलेक्शन बेस्ड। क्लासिफिकेशन और सिलेक्शन में बहुत ही क्लोज यू कैन से कि रिलेशन है। सिलेक्शन बेस्ड पजल से भी बच्चे ने लिखा है यहाँ पे सर ये क्लासिफिकेशन पजल है, समझिएगा बात को। यहाँ पर जो क्लासिफिकेशन पजल होता है उसमें नंबर ऑफ वेरिएबल मान लो दो या तीन है, उन सभी के नंबर ऑफ एलिमेंट्स बराबर होंगे। जैसे अगर सात लोग हैं तो सात मूवी के नाम होंगे और सात कलर पसंद कर रहे होंगे। यहां पर क्या हो रहा है, सात लोग हैं और तीन ही मूवी हैं, इसको बोलते हैं selection based puzzle. We need to find out, we need to select कौन सा बंदा कौन सा मूवी पसंद कर रहा है। कुछ कंडीशंस भी दिए जाएंगे यहां पर, पढ़िएगा। आगे कह रहा है एटलीस्ट, देखो यहां कंडीशन डाल दिया गया, at least two people, two person और पीपल जो भी है, like one one of the each movie, that means कम से कम एक मूवी को कम से कम दो लोग पसंद करने चाहिए, वो चीज यहां बताया गया। उसके बाद नेक्स्ट कंडीशन कह रहा है कि each of them, each of the person stays in different different building of different colours, that is कोई ब्लू कलर बिल्डिंग में रहता है, कोई पिंक में, कोई ऑरेंज में, कोई येलो में, इस तरीके से अलग अलग कलर दिए हुए हैं। तो ये आपके पास दिख रहा होगा ये सिलेक्शन बेस्ड पजल है, try out to solve the question. सबसे पहले यहाँ पे क्या करने वाले हम सातों लोगों को यहाँ पे फिक्स कर देंगे। हमारे पास ये जो लोग हैं इनको फिक्स करेंगे फटाफट। यहाँ पर हम लोग सात लोग हैं, सात यहाँ पे खाने तैयार कर लेंगे और डायरेक्टली हम सवाल को सॉल्व करना शुरू करेंगे। यहाँ पर पास कौन कौन एच है, आई है, जे है, के है, एल है, एम है और एन है, है ना। ये सात लोग हमारे पास हो चुके हैं। Now will try to bifurcate two दो हमारे पास यहाँ पे, हम यहाँ पे वेरिएबल के लिए स्पेस रख लेंगे। प्रोजेक्शंस अमूमन क्या होता है क्लासिफिकेशन पजल में और सिलेक्शन बेस्ड पजल में आपको प्रोजेक्शंस देखने को कम मिलेंगे, बिकॉज यहाँ कंडीशंस होते हैं और वेरिएबल्स होते हैं ऑलरेडी यहाँ पर, तो फिर यहाँ पे प्रोजेक्शंस आपको, बिकॉज इसको हम मेंस के एग्जाम में बहुत कम देखा करते हैं, तो ये प्री के एग्जामिनेशन में देखने वाला टॉपिक है और सवाल भी है, तो ऑफकोर्स हमारे पास यहाँ प्रोजेक्शंस कम होते हैं। सवाल को शुरू करते हैं। पहला क्लू हमारे पास जो आ रहा है वो कह रहा है कि भाई H like Avengers movie only, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहां पर। क्या कह रहा है कि H likes Avengers and only with L and stays stays in the building of yellow colour. किसके बारे में बोला ये बात? एच के बारे में। एच क्या पसंद कर रहा है? तो भाई हमारे पास मान लो ये हमारे पास बिल्डिंग का कलर लिख दो आप यहाँ पे, बिल्डिंग आप लिख सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे हमारे पास मूवी है, ठीक है ना। तो इसने साफ साफ कह दिया कि एच जो है ना वो एवेंजर पसंद करता है, that means कि एवेंजर is done here. अब एक और बंदा है जो एवेंजर पसंद करेगा, सिर्फ एक ही बंदा एवेंजर और पसंद करेगा, और वो कौन है? तो यहां बोला कि H likes Avenger with only L, मतलब कि एल को भी क्या पसंद है? तो भाई एवेंजर पसंद है। एवेंजर मार्केट से खत्म हो चुका है, एवेंजर कोई और पसंद नहीं करेगा। क्लियर? ठीक है ना। <clears throat> Avenger कोई और पसंद नहीं करेगा। एवेंजर किसके पास है? एच, एच पसंद करता है एवेंजर, और एल पसंद करता है, because यहां पे साफ साफ कह दिया गया H likes Avengers only with L. Only word का हमेशा बहुत इंपॉर्टेंस रहता है पजल्स में भी, पूरे वर्बल reasoning में कह सकता हूं, और सिलॉक्स में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो L likes Avenger movie only with L and stays in the building of yellow colour, that means कि कौन येलो कलर बिल्डिंग में रहता है? एच। दैट मींस कि यहां पे ये येलो कलर बिल्डिंग रहेगा। Avenger is out of the market because Avenger कोई पसंद नहीं कर सकता, और ये एटलीस्ट टू वाला कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर चुका है। That means आगे बढ़ता हूं मैं। नेक्स्ट लुक कहता है K stays in a building of red colour. जो बात है आपको बहुत क्लियरली पता है उसको लिख दीजिए आप। जैसे के का यहाँ पर रेड क्लियर है तो लिख दिया हम लोगों ने K red. And does not like Admiral movie, that means यहाँ पे हम एडमायरल को लिख के कैंसिल आउट कर देंगे। ये गलती है जो बच्चे करते हैं, एडमायरल लिखा हमने कैंसिल आउट कर दिया। इससे फायदा ये होगा कि हमारे पास जब एवेंजर खत्म हो चुका और ये एडमायरल पसंद नहीं करता है, इसका मतलब क्लियर है कि यहां पर हम लोग क्या लिख सकते हैं, जो थर्ड मूवी है जो क्या है, एंटमैन। तो हम यहाँ पर एंटमैन यही लिख सकते हैं, समझिएगा। हमने एंटमैन यहाँ कर दिया because Avenger market से खत्म है, एडमायरल यहाँ पे हो नहीं सकता, एंटमैन ही हो सकता है। बात खत्म, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्लू यहाँ पे कह रहा है कि the one who stays in a green colour building likes Ant-Man movie. अब समझिएगा जो ग्रीन कलर बिल्डिंग में रहेगा वो एंटमैन पसंद करेगा, that means green और एंटमैन यहाँ पे इंडिकेट करके आप लिख दीजिए और आगे बढ़ जाइए, because इसको हम प्लॉट पे नहीं सकते हम लोग इस बात को। आगे कह रहा है I and J do not like same movie. I और जे का मूवी सेम नहीं है, आई और जे का मूवी सेम नहीं है, इसका मतलब यहां पर एक जगह कहीं ना कहीं एडमायरल होगा, कहीं ना कहीं एक जगह एंट होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इन दोनों का मूवी डिफरेंट है आई और जे का। नेक्स्ट कह रहा है कि those who likes Avenger does not stay in the building of pink colour, मतलब कि जो एवेंजर पसंद करते हैं वो पिंक कलर बिल्डिंग में नहीं रहते। That means हम यहां पर तो भाई येलो हो चुका है, बट यहां पे हम क्या करेंगे, पिंक लिख के काट देंगे, because इस जगह पे पिंक नहीं हो सकता। Next clue is saying M stays in a building of blue colour, that means कि एम का जो कलर ऑफ बिल्डिंग है वो क्या है, ब्लू है, यहां हम ब्लू मार्क कर सकते हैं। आगे कह रहा है and does not like Ant-Man, यहां पर हमारा फिर से एंटमैन नहीं हो सकता। अगर यहां पे एंटमैन कैंसिल आउट है, एवेंजर खत्म है, तो यहां क्या लिखेंगे, एडमायरल। यहां हमने एडमायरल लिख दिया, हमने यहां पर एडमायरल डन कर दिया है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है N like same movie as M, और एन और एम का मूवी सेम है, that means कि एडमायरल यहां भी आ जाएगा। अब समझिएगा इसका मतलब एडमायरल तीन जगह इस्तेमाल होने वाला है, एक तो एन के लिए, एम के लिए मूवी अगर सेम है तो एडमायरल यहां भी आ गया। इन दोनों में से याद कीजिए हमने पहले ही कंक्लूड कर लिया था कि यहां पर कहीं ना कहीं एक जगह एंटमैन आएगा और कहीं ना कहीं यहां पर एक बार जगह एडमायरल आएगा। अब देखते हैं लास्ट क्लू क्या कहता है, J stays in a building of black colour, और जे का जो कलर बिल्डिंग है वो क्या है, ब्लैक है।
तुम्हारे पास कलर के नाम पे लगभग सब कुछ हो चुके हैं। हम यहाँ पे ग्रीन और एंट लिखना चाहेंगे, ग्रीन यहाँ हो नहीं सकता, ग्रीन यहाँ हो नहीं, बिकॉज ग्रीन और एंटमैन लिखना है दैट मीन्स हम यहाँ पे ही ग्रीन लिख सकते हैं, और अगर ग्रीन यहाँ पे आएगा तो दैट मीन्स यहाँ पर एंटमैन आएगा और एंटमैन यहाँ पे आएगा, इसका मतलब क्लियर है कि एडमायरल यहाँ लिखना पड़ेगा, बिकॉज मैंने पहले से दिमाग में इस बात का छाप छोड़ दिया था भाई साहब कि इन दोनों में से कोई एक जगह पे एडमायरल एंटमैन होगा। यही सब बातें आपको बहुत क्लियर करती हैं, ठीक है ना, क्लियर है बात। आगे बढ़ते हैं। पिंक यहाँ हो नहीं सकता, that means pink is done here, सिर्फ फॉर्मेलिटी बची हुई है। एक कोई कलर है जो यहाँ भर देंगे आप, आंसर हो चुका है आपका। So this is how we need to answer the question. एक जो कलर बचा हुआ है वो ऑरेंज है, आप यहाँ पे ऑरेंज भर सकते हैं। So this is how we need to discuss the question, we need to answer the question in the pre examination फटाफट, बिकॉज हमें तो यहाँ पे डिस्कस भी करना है, लेकिन आपको क्या करना है, सिर्फ मन में बातों को सोचना है, समझना और फटाफट वहां लिखते चले जाना है। So I hope you got the idea, सबको आंसर यही मिला होगा आपके एग्जामिनेशन जो आपके कल के क्लास में दिया था मैंने, right? Everybody would have got the same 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 answer, I hope. आगे बढ़ें, अब यहाँ पे आज के क्लास की बात शुरू कर देते हैं हम लोग। आज के क्लास की बातें शुरू करते हैं, देखते हैं आज की क्लास में जो क्वेश्चन है उसको आप कितना जल्दी से आंसर कर दीजिए। आज के सारे सवाल में टाइमर लगा हुआ है, टाइमर यहाँ पे लगा हुआ है, ध्यान रखिएगा, timer is done. So timer set है, हर एक सवाल के लिए 20 सेकंड का टाइमर लगा होगा। शुरुआत करते हैं पहले सवाल से, सब लोग एक बार फटाफट क्लियर हो जाएगी भाई, सर रेडी हैं, कमेंट करो एक बार रेडी हैं और आग लगा देना भाई, ठीक है ना, क्योंकि इस बैच का जो मेन मकसद है वो ये है कि प्री में, प्री एग्जाम का जो एक्सपेक्टेशन है घिसना, वो चाहते हैं कि तुम घिसो, तुम्हें चीजें आती होंगी, सबको चीजें आती होंगी, लेकिन ये बताओ कि कितना घिसने वाले स्टूडेंट हो तुम। जो घिसने वाला स्टूडेंट होगा, जो टॉपिक आता है उसको भी घिस रहा है, घिस रहा है अपने रफ्तार को बढ़ाने के लिए, अगर वो चीज कर पा रहे हो दैट मीन्स कि आप एग्जाम में क्वालिफाई करने वाले प्री एग्जाम, बिकॉज प्री में कोई भी सवाल ट्विस्टेड नहीं होता, सवाल डुएबल होते हैं, रफ्तार का चेकिंग होता है। ये बैच आपको इसी में हेल्प करने वाली है। शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। रेडी? एक बार कमेंट कर दीजिए रेडी हैं आप सभी लोग। बहुत बढ़िया। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन मैं स्क्रीन पे डाल रहा हूं, पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आने वाला है। पहला सवाल आपके पास होगा स्क्रीन पे ये, और इसका समय शुरू करता हूं अब, जल्दी से क्विक फटाफट। <clears throat> समय का ध्यान रखिएगा, बहुत तेजी से करना है सवाल को। समय सीमा के अंदर समय समाप्त हो चुका है, सवाल को आंसर करना भाई। एक्स से क्यू कंपेयर करना है, एक्स यहां पर विदाउट कॉमा सवाल है, एक्स से क्यू मतलब यहां पे लेस आउटपुट होगा, यहां ग्रेटर इक्वल है काट दो, यहां पर ए से एक्स की बात करनी है, ए यहां पर एक्स, यहां पर उल्टा सिंबल काट दो, यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा, neither nor, option number is the correct answer within five seconds. इस सवाल में जब कॉमा नहीं है पांच सेकंड, कॉमा रहेगा दस सेकंड, बात खत्म है, बिकॉज कुछ पढ़ना ही नहीं है, अलग से कोई स्टेटमेंट पढ़ना ही नहीं अपने को, बस देखना है एक्स से क्यू कैसे काटा हम लोगों ने। मैं थोड़ा स्लो होकर समझाता हूं बिकॉज मैंने आंसर कर दिया आपके लिए। अब देखो एक्स से क्यू कंपेयर करने का मतलब है आप एक्स से कहां जाओगे, यहां तक जाओगे आप, कोई कॉमा नहीं है। एक्स से क्यू जाने में आपको लेस इक्वल और लेस इक्वल मिलेगा, इसका आउटपुट क्या मिलेगा आपको, लेस मिलना चाहिए। यहां पर ग्रेटर इक्वल इसलिए काट दिया हम लोगों ने वहां पर। अगर हम ए से एक्स की बातें करें तो हम ए से एक्स के लिए हमें बैकवर्ड चलना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, राइट टू लेफ्ट जर्नी कर रहे हैं और यहां पर हम लेफ्ट टू राइट पढ़ते हैं कंक्लूजन को। हमने ये बात बता चुका हूं मैं कई बार आपको कि जब भी हम राइट टू लेफ्ट जर्नी करते हैं, मतलब निष्कर्ष के आधार पे, निष्कर्ष के रेस्पेक्ट में जब हम स्टेटमेंट को उल्टा पढ़ते हैं तो उसके कंसर्निंग सिंबल को भी उल्टा करेंगे हम लोग। इसका मतलब हम ए से लेके एक्स तक के तमाम सिंबल को उल्टा करना चाहेंगे, लेकिन तब तक हमें अचानक से नजर आया कि यार यहाँ तो कुछ सिंबल ऐसे हैं जो क्लोज अपने मतलब कि अपने आप को यहाँ पे उल्टा डायरेक्शन में रखे हुए हैं। इसका मतलब कंफर्म है कि इसका आंसर जो होगा नो रिलेशन में होगा, और नो रिलेशन दावा देता है आइदर कॉन्सेप्ट को। यहाँ पर हमारे पास जो कंक्लूजन नंबर टू है ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, बिकॉज अकेला कंक्लूजन है। क्लियर, आगे बढ़ता हूँ। सवाल नंबर आपका दूसरा आपके स्क्रीन पे ये रहा है, इसका समय शुरू करता हूं अब। बीस सेकंड आपके पास समय है, जल्दी आंसर कीजिए। रफ्तार is everything for pre examination. Comma involve कर दिया हूं सवाल में, <clears throat> कॉमा इन्वॉल्व हो गया है, टाइम अप हो चुका है सवाल का। ये देखते हैं, हमें एफ से बी कंपेयर करना है। एफ यहां पर भी, एफ यहां पर भी। इस एफ से बी जा सकते हैं क्या? बिल्कुल जा सकते हैं, उल्टा सिंबल है, काटो इसको, अकेला कुछ नहीं कर पाएगा। आगे बढ़ो यहां पर, और यहां पर हमारे पास क्यू से के की बात कर रही है, क्यू यहां पर है और के यहां पर है। क्यू से हमें एफ आना पड़ेगा, एफ से हमें के आना पड़ेगा। पूरे जर्नी बैकवर्ड डायरेक्शन में है, लेस लेस का आउटपुट क्या आएगा, लेस आएगा, लेकिन रिवर्स करना फर्ज है बिकॉज हम राइट टू लेफ्ट जर्नी कर रहे हैं। यहां भी क्या हो जाएगा, ये रॉन्ग, जस्ट बिकॉज यहां पर क्यू इज अगर ग्रेटर देन के दिया होता तो ये सही होता, यहां पे दिया हुआ है Q is less than K, जबकि यहां पे हम रिवर्स करना पड़ेगा। Correct answer again neither nor, option number E is the correct answer. So this is how we need to just react, spark होना चाहिए यार सवाल में। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर थर्ड आपके स्क्रीन पे ये रहा, इसका समय शुरू करते हैं जल्दी से, क्विक। बहुत बढ़िया जवाब दे रहे हैं आप लोग, बहुत बढ़िया रफ्तार है, बहुत बढ़िया। Time up for the question, time up for the question number three. E से ए कंपेयर करना। अब देखो कॉमा का धीरे धीरे लेवल बढ़ा रहा हूं। पहले सवाल में कोई कॉमा नहीं, दूसरे सवाल में एक कॉमा डाला मैंने, तीसरे सवाल में देखो दो कॉमा आ गया। मतलब कि धीरे धीरे सवाल का, मेरे क्लास का आपको यही तरीका मालूम रहेगा। हमें अगर आप रेगुलर जुड़े हुए होंगे तो मालूम ही होगा, और जो बच्चे नए हैं बता दूं मैं उनको, मैं सवाल का लेवल हमेशा ऐसे रखा करता हूं, ग्रेजुअली सवाल का लेवल बढ़ेगा। पहला सवाल इजी, दूसरा सवाल उससे टफ, तीसरा सवाल उससे टफ, इस तरीके से पांच सवाल का सेट होगा तो सवाल उस तरीके से रखा जाएगा। ई से कंपेयर करना है, हमारे पास ई यहां पर है, ई यहां पर भी है। किस ए से ई से एम पहुंच सकते हैं? इस वाले ई से ए पहुंचना ज्यादा इजी है, हम उसी में नहीं फंसेंगे, हम इस ई से ए पहुंच जाएंगे और यहाँ पे आउटपुट क्या आएगा, ग्रेटर इक्वल, लेकिन रिवर्स करेंगे बिकॉज हम बैकवर्ड डायरेक्शन में जर्नी कर रहे हैं, दैट मींस लेस इक्वल होना चाहिए। यहाँ पे ग्रेटर इक्वल छोड़ दिया गया, पहला काट दो। आगे बढ़ते हैं, ए से पी कंपेयर करते हैं। अगर हम देखें तो ए से पी पहुंचने के लिए हमें ए से ई जाना पड़ेगा, या फिर कह सकते हैं आप कि हमें ए से ऑफकोर्स ई जाना ही पड़ेगा। अगर हम ए से ई जाएंगे और फिर ई से डी आएंगे और फिर डी से हम कहाँ आएंगे, पी आएंगे, तब जाके हम ए से पी पहुंचेंगे। बहुत सारा काम करना पड़ रहा है। अब देखो जब भी हम फॉरवर्ड मूवमेंट और बैकवर्ड मूवमेंट दोनों करते हैं तो पहले बैकवर्ड मूवमेंट वाले एरिया पे पहले काम करेंगे। बैकवर्ड मूवमेंट में काम करेंगे तो यहाँ का आउटपुट क्या आएगा, लेस।
रिवर्स करेंगे ग्रेटर हो जाए, ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल और इक्वल में क्या आएगा, ग्रेटर आएगा, यहाँ पे ग्रेटर है, दैट मींस करेक्ट हो गया सेकंड आपका, that means correct answer is only second follows option number C is the correct answer. This is how we need to answer the question. समझ रहे हैं बात? हमने क्या किया, कुछ नहीं किया। सेकंड में हमें थोड़ा स्लो होना पड़ गया, जस्ट बिकॉज कि हमें ए से ई जाना पड़ा, ई से डी आना पड़ा, डी से पी आना पड़ा, तो डी से पी और ई से जो डी हमने आए हैं उस एरिया में पहले काम करेंगे। यहां तक का आउटपुट हम आंखों से सॉल्व करेंगे। भाई पूरा सिंबल एक ही डायरेक्शन मूव कर रहे हैं वहां पे, और पूरे सिंबल भी एक ही डायरेक्शन में है, मतलब इसका आउटपुट क्या निकल के आएगा, लेस, बिकॉज सबसे बड़ा सिंबल वहां पे लेस है, तो लेस निकल के आ गया, लेकिन उसको रिवर्स करना पड़ेगा बिकॉज हम यहाँ पे बैकवर्ड जर्नी कर रहे हैं, तो ग्रेटर हो जाएगा, और ग्रेटर का लड़ाई अगर इन तीनों से कराया जाए तो ग्रेटर आउटपुट होगा, यहाँ ग्रेटर है कि यहाँ है तो सेकंड सही है। बिल्कुल ये अप्रोच आपको दिमाग में रखना है। Without using pen you can answer the question. आगे बढ़ता हूं, सवाल नंबर आपका <clears throat> चौथा आपके स्क्रीन पे है और इसका सवाल समय शुरू करता हूं अब जल्दी से। Time up. I have read some comments, कुछ लोग कह रहे हैं सर थोड़ा स्लो, बिल्कुल स्लो करूंगा, कोई इशू नहीं है, लेकिन मसला पता क्या है, मसला यह है कि इन चैप्टर्स का डिमांड जो एग्जामिनेशन में है वो इसी रफ्तार का है। मतलब जो प्रेजेंटेशन में रख रहा हूं फिलहाल कि भाई ऐसे ऐसे करो, वो एटीट्यूड आपके पास होना चाहिए, वही आपके पास अप्रोच होना चाहिए। इफ यू वांट कि मैं सवाल को स्लोली डिस्कस करूं, बिल्कुल स्लो चलूंगा इस सवाल में। आइए डिस्कस करते हैं। अब यहां पे मैं दिख रहा है कि ये जो सिचुएशन दिख रहा है आपको, ये आइदर को बुलावा देता है, मतलब कि ये आइदर को प्रेजेंट करने के लिए एक अच्छा माहौल है, कहते हैं ना माहौल बन रहा है, तो ये माहौल जो है ना आइदर का, बिकॉज दोनों ही निष्कर्ष में एलिमेंट सेम है। अब बेसिक्स क्लियर होना चाहिए यहाँ पर कि आइदर कॉन्सेप्ट क्या कहता है। सो टी और आर, यहाँ पे टी और आर दोनों ही जगह पे क्या है भाई, हमारे पास एलिमेंट सेम है, दैट मींस आइदर हो सकता है। अब देखते हैं यहाँ पे आइदर है या नहीं है। अगर टी से आर में कभी आइदर हो जाएगा, अगर टी से आर में लेस देन और इक्वल टू आउटपुट देगा ये स्टेटमेंट, इसका मतलब यहाँ पे अगर हमारे पास एक बार इज इक्वल टू लिखा हुआ है और एक बार अगर लेस लिखा हुआ है तो ये आंसर होगा आइदर और। चेक करते हैं यहाँ पर क्या हो रहा है। हमारे पास टी यहां पर है और आर हमारे पास यहां है। क्या करेंगे हम, टी से क्यू जाएंगे और क्यू से हम आर आएंगे। हम जहां बैकवर्ड जर्नी कर रहे हैं हम उसको रिवर्स कर लेंगे। ग्रेटर इक्वल का रिवर्स क्या हो जाएगा, लेस इक्वल होगा। लेस इक्वल और लेस में आउटपुट क्या होगा, लेस। यहां पर क्या है भाई, लेस यहां पर है, दैट मींस ये हो जाएगा सही और ये हो जाएगा गलत। क्यों यहां पर आइदर नहीं लगा, एक सही हो गया, जस्ट बिकॉज हमने क्या बोला कि अगर ये माहौल बना रहा है आइदर का, लेकिन आइदर ये तब होगा जब आउटपुट क्या निकल गया, स्टेटमेंट अगर आउटपुट देता है आपको T is less than और इक्वल टू आर अगर आउटपुट दे रहा है आपका स्टेटमेंट, तब जाके हम बोलेंगे कि हाँ ये आइदर है। यहाँ पे स्टेटमेंट आउटपुट क्या दे दिया, लेस दे दिया आउटपुट, समझिएगा बात को। और हमारे पास यहाँ पे कैसे हमने निकाला, तो टी से क्यू गए और फिर क्यू से हम आर आए, बात खत्म। स्पेसिफिक जितना डिमांड है उतना ही काम करना है। जहां बैकवर्ड चल रहा है पहले बैकवर्ड पे काम कीजिए। यहाँ बैकवर्ड पे हमने कहा चले, आर क्यू से आर हम बैकवर्ड जर्नी किए हैं। ग्रेटर इक्वल का रिवर्स मतलब A is greater than B अगर होता है, A is greater than B है मान लो, तो of course B is less than A होगा, रिवर्स करेंगे तो वही वाली बात है कि R is greater than और इक्वल टू क्यू है तो Q is less than और इक्वल टू आर होगा। तो इसका रिवर्स क्या हो गया, लेस देन और इक्वल टू। अब लेस देन और इक्वल टू और लेस में आउटपुट में कंपेरिजन करेंगे तो आउटपुट क्या होगा, लेस ही आएगा। यहाँ पर लेस यहाँ पर दिख रहा है सेकंड वाले में, तो हम यहाँ पे आइदर नहीं लगा पाएंगे बिकॉज एक सही हो गया है। तो आई थिंक आपको आइडिया क्लियर होगा यहाँ पे कैसे हमने क्या किया, यहाँ पे क्यों यहाँ पे सेकंड जो है वो करेक्ट आंसर है, only second is follows is the correct answer for this question, option number C is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन पे ये रहा और इसका समय शुरू करते हैं अब जल्दी से। नहीं राधिका, मैंने बहुत ही स्लोली इस बार समझा दिया आपको, प्लीज। अब तो मैं काफी स्लो समझा रहा हूं आपको, बहुत स्लो समझा रहा हूं, ठीक है। और देखो टाइम लिमिट मैंने अभी यहाँ पे सेशन में मैंने टाइम लिमिट रखा है बीस सेकंड का, ध्यान रखिएगा कि इससे अधिक समय नहीं, इससे कम ही समय खर्च करना है जब आप प्रो लेवल पहुंच जाएंगे। तो प्रो लेवल पहुंचने के लिए ऑफकोर्स थोड़ा बेसिक काम तो करना ही पड़ेगा यार, ठीक है। आइए देखते हैं, यहां पे हमें आर से के कंपेयर कर, आर से एक्स कंपेयर करना है, बहुत स्लोली चल रहा हूं, आइए देखिए। आर से एक्स कंपेयर करने के लिए हमारे आर यहां पे है और एक्स यहां पे, हम एक ही बार में कोई कॉमा बीच में नहीं है, दैट मींस हम एक बार में एक नजर में सॉल्व कर सकते हैं, because greater equal greater equal greater और ग्रेटर में आउटपुट क्या होगा, ग्रेटर होगा। पहला बिल्कुल सही है, कोई दिमाग नहीं लगाना इसमें, बिकॉज कोई कॉमा यहां पे है नहीं बीच में। पहला निष्कर्ष जो स्टेटमेंट में कॉमा है, लेकिन इस निष्कर्ष के लिए जो डिमांड है आर से एक्स में कंपेयर करना, उसके बीच में कॉमा नहीं है, दैट मीन्स हम डायरेक्टली यहां पर ग्रेटर को मतलब आंसर कर सकते हैं सही। एक्स से डब्ल्यू की बात करते हैं। Now we need to travel from X to W, क्या करना चाहिए अपने को? ऑफकोर्स हम एक्स से डब्ल्यू पहुंचने के लिए हम एक्स से टी या वी ढूंढेंगे, तो ऑफकोर्स हमारे पास एक्स से टी आने का रास्ता है और टी से हम यहां पे डब्ल्यू पहुंच जाएंगे। लेकिन मसला यह है कि हम जहां पे एक्स से टी पहले चल रहे हैं, पहले उस पर काम करेंगे, बिकॉज यहां जो हम एक्स से डब्ल्यू पहुंचने का रास्ता चुन रहे हैं, बिकॉज जो रास्ता है वो बैकवर्ड मूवमेंट भी है और फॉरवर्ड मूवमेंट भी है। फॉरवर्ड मूवमेंट मतलब नॉर्मल मूवमेंट जो हम नॉर्मली पढ़ा करते हैं, बैकवर्ड मतलब जब हम जहां जैसे पढ़ना चाहिए उसका उल्टा दिशा में पढ़ना। तो जब हम एक्स से टी का जर्नी कर रहे हैं वो बैकवर्ड डायरेक्शन में कर रहे हैं, इसका मतलब यहां पे हमारे पास ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में कंपैरिजन करेंगे, आउटपुट क्या होगा, ग्रेटर होगा। रिवर्स करना फर्ज है बिकॉज हम बैकवर्ड चल रहे हैं, लेस यहां पे हो जाएगा रिवर्स करने के बाद, और लेस लेस और लेस में आउटपुट क्या होगा भाई, लेस होगा, यहां पर भी लेस है, दैट मींस ये सेकंड क्या है, बिल्कुल ट्रू है। So correct answer for this question is both, that means option number D is the correct answer for this question. I hope idea is clear to everyone, I hope idea is clear, ठीक है, I hope idea is clear to everyone, confirm कीजिए आइडिया क्लियर है तो, <clears throat> ठीक है ना, चलो बहुत बढ़िया। सो, आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर सिक्स टू टेन आपके सामने आने वाला है। एक और न्यू टॉपिक, मतलब इन द सेंस ये हमने पांच सवाल अभी जो सॉल्व किया इनइक्वलिटीज का सवाल था। अब नेक्स्ट जो पांच सवाल आएंगे वो सवाल होंगे किसी और टॉपिक के, लेकिन उससे पहले एक बार मैं जरूर बोलूंगा कि एक बार इनको शेयर करो, क्योंकि शेयर करना आपका फर्ज है। यही इस फ्री क्लास की फीस होती है, लाइक एंड शेयर करना, यही फीस है और कोई फीस नहीं होता फ्री यूट्यूब क्लासेस का। आगे बढ़ता हूं, सवाल नंबर सिक्स टू टेन में चल रहा हूं। सिक्स टू टेन में चलने से पहले एक बार शेयर करना कर, है, कर दो आप जल्दी से, और आगे बढ़ता हूं। सवाल नंबर सिक्स आपके स्क्रीन पे ये रहा और इसका समय शुरू करता हूं अब जल्दी से।
कुछ लोग कह रहे हैं सर कोडेड इनइक्वलिटीज भी रिवर्स, आप उसको रिवर्स इनइक्वलिटी भी आप इन्वॉल्व कीजिए। ऑफ कोर्स होगा यार। आपको क्या लग रहा है, ये अभी Day 2 है, इस Day 2 में जब हम लोग यहां भी कर रहे हैं, ऑफकोर्स डे, डे 10 या डे 15, डे 20, डे 45 वहां पहुंचने तक कितना इनोवेशन होगा आप समझिएगा। बस आप लगातार बने रहिएगा तभी आउटपुट नजर आएगा, क्योंकि हम कोशिश करेंगे कि जो मॉक, हर तरह का मॉक आपके सामने डिस्कस कर ले, हर तरह के सवाल डिस्कस कर ले जिसके आने के थोड़े से भी चांसेस प्री की परीक्षा में होगी। आइए देखते हैं सवाल क्या कह रहा है। सवाल कह रहा है कि how many numbers are there, how many numbers are immediately preceded by a number and immediately followed by a letter. That means कि नंबर के पहले क्या चाहिए और नंबर के बाद क्या चाहिए, सिर्फ मुद्दे पे काम करेंगे। यहां पे लेटर होना चाहिए और नंबर से पहले नंबर होना चाहिए। ऐसे कितने नंबर्स हैं इसके पहले नंबर है और इसके बाद लेटर है। तो हम एक काम करेंगे, लगातार दो नंबर ढूंढेंगे। अगर लगातार दो नंबर मिल रहा है तो फिर उसके बाद देखेंगे, लगातार दो नंबर ढूंढेंगे बिकॉज इसको आइडेंटिफाई करना बड़ा ईजी है। अब देखो अल्फा न्यूमेरिक सिंबल सीरीज का डिमांड क्या है। अल्फा न्यूमेरिक सिंबल सीरीज चाहता है कि आपकी आइडेंटिफिकेशन, आपके पहचान करने की आपकी जो क्षमता है वो बहुत अच्छी रहे। अब आप स्मार्टनेस का अगर इस्तेमाल करेंगे तो ज्यादा ईजी हो पाएगा। उसने बोला है कि ऐसे कितने नंबर है जिसके पहले क्या हो नंबर है, उसके बाद क्या हो लेटर्स हो। हम लोग क्या करेंगे, हम लगातार दो नंबर ढूंढेंगे अगर इस भीड़ में से, तो शायद आइडेंटिफाई करना इजी रहेगा। बस अपने हिसाब से सवाल को कन्वर्ट कर लो। हम दो लगातार नंबर कहीं देख पा रहे हैं क्या, दो लगातार नंबर कहीं है क्या, दो लगातार नंबर है क्या, दो लगातार नंबर है क्या, हाँ दो लगातार नंबर और क्यों यहां मिल गया, बात खत्म। और कहीं लगातार दो नंबर मिल ही नहीं रहा है, बात खत्म है। दो लगातार नंबर के बाद लेटर है क्या, बस वहीं पे है और कुछ नहीं। That means correct answer is option number B, that is 1। बात खत्म, over and out. This is how need to answer the question. अब इसमें मैंने क्या रफ्तार दिखा, मैंने समझा दिया आपको कि क्या अप्रोच चाहिए। बात समझ में आ रही है एकदम इस तरीके से, एकदम इस तरीके से। I hope idea is clear. एकदम एकदम आइडिया क्लियर चल रहा होगा आपका यहाँ पे कि किस तरीके से अप्रोच करना सवाल को। आगे बढ़ते सवाल नंबर आपका सातवां आपके स्क्रीन पे, मतलब नेक्स्ट सवाल आपके स्क्रीन पे आने वाला है, उसके लिए 20 सेकंड का टाइमर लगा होगा। सवाल में स्मार्टनेस दिखाइएगा। सवाल नंबर सातवां आपके स्क्रीन पे ये रहा है, इसका समय शुरू करता हूं अब जल्दी से, क्विक टाइम अप। देखो क्या करना क्या है इसमें, सवाल पूछा how many alphabets are there. Alpha numeric symbol series chapter का सबसे इंपॉर्टेंट दो word, precede and followed. Precede का मतलब अ, पहले, मतलब कि लेफ्ट हैंड साइड भी कह सकते हैं उसे आप तकनीकी तौर पे, और फॉलोड का मतलब होता है बाद में, मतलब कि towards right hand side of that particular thing. That means कि अगर उसने बोला कि ऐसे कितने अल्फाबेट हैं जिसके तुरंत बाद पहले क्या होगा, सिंबल होगा, तुरंत बाद क्या होगा, लेटर। दैट मींस कि अल्फाबेट और लेटर का मतलब ही अल्फाबेट ही हुआ ना भाई। तो अल्फाबेट के बाद क्या चाहिए अपने को, अल्फाबेट ही चाहिए। अल्फाबेट के बाद क्या चाहिए, अल्फाबेट चाहिए। अल्फाबेट के पहले क्या चाहिए, सिंबल। हम लोग पता क्या करने वाले हैं, दो लेटर नहीं ढूंढे, दो अल्फाबेट नहीं ढूंढेंगे हम। यहां पर क्या करेंगे, हम सिंबल के सिंबल ढूंढेंगे, बिकॉज इस भीड़ में से सिंबल को आइडेंटिफाई करना ईजी है। सिंबल को ढूंढेंगे, उसके बाद लगातार दो लेटर को ढूंढेंगे। हम तो कोशिश करेंगे हम सिंबल को देखें, सिंबल कहां पे है, और सिंबल के बाद देखेंगे क्या दो लगातार लेटर हैं क्या। तो आई थिंक हम जल्दी से कर लेंगे सवाल को। आइए देखते हैं।
सिंबल के बाद लगातार दो लेटर ऑफकोर्स एक, सिंबल के बाद लगातार दो लेटर नहीं, सिंबल के बाद लगातार दो लेटर नहीं, सिंबल के बाद लगातार दो लेटर नहीं, सिंबल के बाद लगातार दो लेटर हाँ। इस तरीके से काम करेंगे, आंसर हो चुका है आपका। समझ में आ रही बात? आंसर हो चुका है आपका, आंसर हो चुका है आपका। आपने यहाँ पे आंसर कर दिया है, टू मिला आपको, that means option number A is the correct answer. क्या किया आपने यहाँ पर, क्या किया आपने यहाँ पर? कुछ खास नहीं किया है, बहुत सिंपली आपने आंसर किया। आपने बस सवाल को अपने हिसाब से किया। सवाल ने कहा कि ऐसे कितने अल्फाबेट हैं, आपने कहा नहीं भाई हम ऐसे नहीं करने वाले, हम करने वाले हैं कि ऐसे कितने सिंबल इसके बाद दो लेटर लगातार हैं। उसने बोला कि ऐसे कितने अल्फाबेट हैं जिसके बाद अल्फाबेट और जिसके पहले सिंबल है। आपने कहा नहीं तुम्हारा तरीका नहीं, अपना तरीका, अपना बहुत स्मार्ट तरीका अपने पास है। अपन क्या करेंगे, सिंबल्स उसके बाद लगातार दो लेटर इस सवाल के लिए, बस काम खत्म, ओवर एंड आउट। जल्दी करेंगे, क्यों भाई? बिकॉज पूरे लेटर्स में, डिजिट्स में और सिंबल्स में अगर सबसे तेज आइडेंटिफिकेशन हमारे पास अगर रहेगा, किसी को आइडेंटिफाई करने का रहेगा भीड़ में से, तो हम सिंबल को कर पाएंगे। बात समझिएगा, अप्रोच क्या कहता है? अप्रोच यही कहता है कि आप सिंबल्स को ज्यादा आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं इस भीड़ में से। तो सिंबल के बाद लगातार दो लेटर है तो सही है, बात खत्म, उसको हम उठा लेंगे वहां से, ग्रुप मान लेंगे उसको हम लोग। So this is the smartness examiner want. ये नहीं कि सवाल, अब ये सवाल देखो आठवीं क्लास के बच्चे को दे दिया जाए वो भी सॉल्व कर लेगा, समझ रहे हो, टोटा के सवाल को सॉल्व करेगा, हाँ भाई ठीक है अल्फाबेट के पहले ये चाहिए, अल्फाबेट के बाद वो चाहिए, ऐसा करके वैसा करके ढूंढ लेगा। लेकिन मसला ये है कि अगर ये आपके कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में है, वैसे परीक्षा में जहां पे समय सबसे बड़ा चीज है, तो वहां पे चाहिए क्या, स्मार्टनेस चाहिए। आप किस तरीके से जल्दी सवाल को सॉल्व कर पा रहे हैं वही चाहिए बस यहाँ पे, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर आठवां आपके स्क्रीन पे ये रहा है, इसका समय शुरू करते हैं अब जल्दी से। टाइम अप। क्या कह रहा है सवाल? सवाल ने कहा आपसे कि ऑल द कॉन्सोनेंट्स, अगर कह रहा है all the consonants are change to next letter in the alphabetical series, how many vowels are there. समझिएगा बात को ध्यान से, how many how many alpha consonants are change to. अब समझिएगा, क्या हम यहां पर अगर सी को चेंज करेंगे तो वॉवेल होगा क्या? नहीं भाई, एक काम करते हैं, हम देखते हैं यहाँ पर एन है कहीं पे क्या, मतलब ए, देखिए यहाँ पे जैसे हमारे पास एन है तो एन हमारे पास आराम से हो जाएगा। ई को, वॉवेल को टच ही मत कीजिएगा, सिर्फ कॉन्सोनेंट की बात करेंगे। ऐसे कितने कॉन्सोनेंट हैं जिसको हम अगर नेक्स्ट लेटर में तब्दील करेंगे तो कितने वॉवेल होंगे। अगर देखा जाए तो ए को हम जेड में convert, consider A comes after Z, Z को हम ए में कन्वर्ट कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। तो हम यहाँ पर अगर देखें तो जी के बाद एच आता है, एस के बाद टी कोई मतलब नहीं, एन हमारे पास एक हो गया, बिकॉज एन को कन्वर्ट करेंगे तो ओ बनेगा। अब हमारे पास एल नहीं हो पाएगा, एम नहीं हो पाएगा, ए हमारे पास कंसिडर नहीं करेंगे, जेड कंसिडर करेंगे। आगे बढ़ते हैं, वाई के बाद जेड कोई मतलब नहीं, डी के बाद ई आएगा, ठीक है, एच के बाद ऑफकोर्स आई आएगा, ठीक है। हमारे पास कितना हो गया, चार। अब यहाँ पे मोर देन हमारे पास एट तक गया है, कोई बात नहीं, चेक करते हैं। यू के बाद नहीं, वी के बाद नहीं हो पाएगा आपके पास, क्यू से यहाँ पे हमारे पास नहीं हो पाएगा, आई ऑलरेडी है वहां पे नहीं होगा, टी हम काउंट करेंगे फिर से। दैट मीन्स करेक्ट आंसर हमारे पास क्या हो जाएगा, आर एस क्यू नहीं, ठीक है। That means correct answer is three and two five.
एक मिनट, एक मिनट, मोर देन सेवन, एक मिनट। अ, हमारे पास ऑप्शन में लेकिन बहुत ज्यादा हैवी नंबर्स हैं। बोल रहे हैं all the consonants are change to next letter, ठीक है। ऑफ कोर्स ई हमारे पास जो, अच्छा जो वॉवेल हमारे पास ऑलरेडी है उसको भी काउंट कर सकते हैं, because how many vowels are there बोल दिया गया, तो हमारे पास जो कन्वर्ट किया गया है वो तो हमारे पास पांच है ही, और पहले से जो वॉवेल होंगे वो कितने होंगे, बिकॉज ने बोला अल्फाबेटिकल सीरीज में करें तो how many vowels are there in the series, that means कि ऑलरेडी कंसीडर वॉवेल को भी हम काउंट करेंगे, दैट मींस एक दो और ऐसे बहुत सारे वॉवेल हैं यार, तो मोर देन हम एट आराम से बोल सकते हैं, बिकॉज हमारे पास ई भी है, ए भी है, आई भी है, तो पांच तीन आठ तो ऐसे ही हो गया हमारे पास। बात समझ में आ रही है, तो इसको भी काउंट करेंगे ही करेंगे हम लोग। Getting the idea what I am saying? That means हमारे पास ये एन काउंट हो रहा है, हमारे पास जेड काउंट हो रहा है, हमारे पास डी काउंट हुआ, हमारे पास एच काउंट हुआ, हमारे पास ये टी काउंट हुआ, बिकॉज टी के बाद यू आता है। हम इस तरीके से पांच काउंट कर चुके हैं। इसके बाद हमारे पास काउंट करने के लिए जो रहेगा वो ये रहेगा कि भाई हमारे पास एस है, एस का टी नहीं हो पाएगा, लेकिन जी का नहीं, ई तो हमारे काउंट होगा ना, ये ई हम काउंट कर रहे हैं, दो हम छह हो गया हमारे पास, एल के बाद हमारे पास ए, यहाँ पे हमारे पास ए काउंट कर सकते हैं क्योंकि इसमें कोई छेड़छाड़ करना नहीं था, सात हो चुका है हमारे पास। अगर आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे हमारे पास यू भी है और यहाँ पे हमारे पास आई भी है, दैट मींस हमारे पास पांच चार नौ, that means more than eight is the correct answer, option number D is the correct answer. This is how we need to answer the question. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर आपके पास नौ आपके स्क्रीन पे ये रहा और समय शुरू करते हैं अब जल्दी से। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। सो, पिछले सवाल में इंक्लूड करना था जो पहले से भी वॉवेल थे, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ता हूं। Z के बाद A आएगा, Z उसने लिखा था ब्रैकेट में, consider A comes after Z, that means कि Z के बाद हमें A को कंसीडर करना था, that's why it will be nine not eight. ठीक है, सवाल नंबर आपके पास नाइन का समय समाप्त हो चुका है। कह रहा how many symbols are there, तो सिंबल्स यहां लिख दो, प्रीसीड बाय वॉवेल, ठीक है भाई, और followed by alphabet, that means कोई भी लेटर यहां चलेगा। दैट मींस हम क्या करने वाले, सिंबल ढूंढेंगे सबसे पहले, या फिर वॉवेल की बात भी कर सकते हैं आप, लेकिन सिंबल से पहले वॉवेल होगा ना तो हम चेक करेंगे कोई अल्फाबेट है क्या। सिंबल से पहले वॉवेल है तो बात करेंगे अल्फाबेट की, बिकॉज वॉवेल्स होते हैं सिर्फ पांच। तरीका भाई सब स्मार्टनेस का है। सिंबल्स को भीड़ में से आइडेंटिफाई करना सबसे आसान, उसके बाद क्या आसान है भाई, वॉवेल को आइडेंटिफाई करना, मतलब कि पहले काम करेंगे हम लोग क्या, सिंबल, सिंबल से पहले वॉवेल है तो हम अल्फाबेट की बातें करेंगे, ठीक है ना। अब देखो हमारे पास सिंबल्स कहां है, सिंबल से पहले अल्फाबेट वॉवेल है क्या नहीं, सिंबल के पहले वॉवेल है, हाँ लेटर यहाँ पे काउंट हो गया, सिंबल के पहले वॉवेल है, हाँ काउंट हो जाएगा, सिंबल के पहले हमारे पास वॉवेल है नहीं, सिंबल के पहले वॉवेल है नहीं, सिंबल के पहले वॉवेल है नहीं, दैट मींस क्या correct answer is two, that means option number A is the correct answer, that's it. This is how, this is how, this is how.
Continue करिए सर आप।
Continue करें, ठीक है।
हाँ कंटिन्यू करिए।
सवाल नंबर आपके पास दसवां आपके स्क्रीन पे ये रहा, इसका समय शुरू करते हैं अब जल्दी से।
लेकिन बस थोड़ा सा ये बोलना था मुझे, आप पूरा एकदम खतरनाक फंसा लेते हैं।
हाँ
बहरहाल <clears throat> चलिए उधर चलिए आप।
एक मिनट रुक जाइए।
<clears throat> ठीक है,
सवाल दे दिया नेक्स्ट वाला, हाँ ठीक है, करने दीजिए। हम्म।
आप इलेक्ट्रिक मैन टाइप बन जाते हैं। <coughs> जी तो आ, भाई शुरुआत हो चुकी है क्रैश कोर्स की, आप सब लोगों ने देखा, English की क्लास हो चुकी है और इसके बाद आप Reasoning, और आ, आप सबका शुक्रिया। और शुक्रिया क्यों शुक्रिया बोले यार, हम लोग अपनी तरफ से भी ताकत लगा रहे हैं और कहीं ना कहीं प्रयास यही है, प्रयास यही है कि कोई कसर ना छोड़ी जाए अपनी साइड से भी। और अभी थोड़ी देर पहले कल ही बात हुई ना सर, राम घनश्याम है, लॉकडाउन अपनी जगह, काम अपनी जगह है ना, आ, कोई भी आ, किसी भी चीज़ के एंगल से कोई समझौता नहीं, तो बस खींच के एकदम ताबड़तोड़ तरीके से परफॉर्म किया जाए।
हाँ।
और अब हम, मुझे थोड़ा सा ये उम्मीद है कि एक बार जल्दी से फटाफट शेयर करके ये जो संख्या मुझे अभी 2000 दिख रही है इसको जल्दी से जल्दी 3000 के ऊपर लेके जाए। और इसके जस्ट बाद अभी Maths की क्लास भी होने वाली है, ठीक है, तो खींच के एक बार जल्दी से शेयर करें आप सारे लोग और ताबड़तोड़ परफॉर्म करते रहें। सौरभ सर हमारे सामने खड़े हैं और लाइक बहुत कम की यार तुम लोग, ये बड़ा अजीब सा लग रहा है। थोड़ी देर के लिए चैट ऑफ करके बस पाँच सेकंड लगे, एक बार लाइक वाइक ठोक के और फिर कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं। बहुत सारे जाने पहचाने बच्चे भी मुझे कुछ नाम दिख रहे हैं सर यहाँ पे, है ना, और ये वो बच्चे हैं जो अभी, चलो अभी बताएंगे इन लोगों को, है ना, हाँ रिजल्ट वाले हैं सर ये, कुछ लोग का क्लर्क क्वालिफाई हुआ, मेंस के चक्कर में ज्वाइन नहीं किए, ऐसे बहुत सारे बच्चे।
हाँ हाँ बहुत बहुत सारे रिजल्ट हो गया। एग्जैक्टली हाँ
तो आप लोग समझ सकते हैं दोस्तों कि आप लोग के बीच में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो मतलब इस तरीके से हैं जिन्होंने आ, हाँ ऑलरेडी क्वालिफाई किया है एस बी आई पी ओ का, वो भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
ऑलरेडी वो भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि इस क्रैश कोर्स की अहमियत क्या है। तो वो अहमियत आप सब भी दिखाएं, एक बार खींच के शेयर वगैरह करें, ठीक है। और फिर चलिए ज़्यादा बात विघ्न हम ना मतलब पहुंचाएंगे सर, कंटिन्यू करिए सर आप।
ठीक है, चलिए सवाल नंबर दस आपके स्क्रीन पे है और कह रहा है कि which of the following element would be eighth to the left of tenth from right. समझिएगा इस सवाल का बड़ा अहमियत है यार, ये सवाल ना खूब पूछा जाता है और सवाल को ना बिल्कुल सही बता रहा हूं, बहुत ज्यादा पढ़ना नहीं होता इसमें। अगर आपके पास अनुभव है तो सवाल को आप बहुत आराम से कर सकते हैं। जैसे कि बोला गई डायरेक्शन यहाँ पे क्या है, डिफरेंट है। अगर आप जो बच्चे जानते होंगे इस सवाल को, जो बच्चे नए हैं उनके लिए तकलीफ हो सकता है बिकॉज जो नापतोल करेंगे थोड़ा बैठ के। लेकिन मैं एक ट्रिक बताता हूँ इस सवाल के लिए क्या होता है। ट्रिक क्या मतलब कॉन्सेप्ट के बाद ही हमेशा ट्रिक देता हूं मैं, हवा में ट्रिक देना मेरा आदत नहीं है यार, ना देने का मन करता है मेरा। लेकिन फिर भी चूंकि कुछ बच्चे नए मिक्स क्राउड यहाँ पर है, बताया हूं करना क्या होता है। इसमें मेरे पास टेंथ यहाँ पर है और यहाँ पे एट्थ है, और क्या बोला उसने, राइट डायरेक्शन यहाँ पर है और यहाँ पर लेफ्ट डायरेक्शन है। जब भी डायरेक्शन डिफरेंट रहेगा, एक सिंपल लाइन में दे रहा हूं आपको ट्रिक, जब भी डायरेक्शन डिफरेंट रहेगा तो हमें क्या करना है, जोड़ देना है, और जिस वर्ड जिस डायरेक्शन के साथ एंड जुड़ा होगा उधर से काउंट कर लेना है। अगर यहीं पर डायरेक्शन सेम होता तो सब्सट्रैक्शन करते हम लोग और काउंटिंग उसी डायरेक्शन से करते जहां पे एंड लगा होगा। तो अगर डायरेक्शन कॉमन है तब तो काउंट कहां से करना है तो डिफरेंट दिक्कत होगा नहीं। अगर डायरेक्शन डिफरेंट है, जैसे लेफ्ट और राइट बोला गया है, टेन प्लस एट करेंगे एटीन, और कहां से काउंट करेंगे, राइट साइड से, बात खत्म। दस आठ अठारह और काउंट, काउंट करेंगे राइट साइड से। काउंटिंग करते समय इस बात का ख्याल रखिए कि हम लोग क्या करें वहां पे, काउंटिंग करते समय हम ग्रुपिंग में काउंट करें, बैल बुद्धि की तरह नहीं कि हाँ एक दो तीन चार पांच, इसको बोलते हैं बैल बुद्धि। अपने को स्मार्ट बुद्धि इस्तेमाल करना है यार। बंच बनाओ, पांच पांच का ग्रुपिंग करो यहाँ पे, और आंखों से ग्रुपिंग को रोको। इस पहला ग्रुप में सात, पहला पांच कौन है? पांच, पहले पांचवें स्थान में कौन है? सात है। और इससे ना एग्जामिनेशन में भी आपको फर्क पड़ेगा, आपको बहुत जब प्रैक्टिस करते रहोगे आप, सेल्फ प्रैक्टिस करोगे आप, तब भी आप देखो मॉक लगाते समय इस चीज, इस चीज से आपका रफ्तार बढ़ेगा। आप डायरेक्टली देखो सात, ठीक है, अगला आपके पास नौ है, और फिर अगला क्या हो जाएगा आपके पास एम्फेसेंट, आपके पास आपका अगला होगा एम्फेसेंट, और फिर क्या होगा Y, that means correct answer is Y. कोई जरूरत नहीं। और आपके पास वहां स्क्रीन पर भी उंगलियां तो रख ही सकते हो आप लोग, डायरेक्टली आप बोलोगे सात, ठीक है भाई, अगला नौ है, फिर ऐसे पांच पांच में, और अठारह आपको फाइंड करना है, पांच पांच पंद्रह, और फिर तीन आपको ढूंढ लेंगे, आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। बात खत्म। So this is how we need to answer the question. So हर सवाल में आपको अप्रोच ढूंढ के निकालना है कि क्या नया वो जो स्पार्क वाला अप्रोच है वो कहां है, उसको ढूंढो। ऐसा नहीं कि मैं जो बता रहा हूं उस पर डिपेंडेंट रहना, आप खुद का भी दिमाग इस्तेमाल कर सकते हो। मैं आपको भी सिर्फ रास्ता दिखा रहा हूं कि देखो ऐसे करना है। आपको लगता है कि नहीं इससे मेरे पास और भी इनोवेटिव तरीका है तो आप उसका इस्तेमाल कीजिए, कोई तकलीफ नहीं है उसमें, ठीक है ना। आगे बढ़ता हूं, सवाल नंबर आपके पास नेक्स्ट नेक्स्ट लेके आ रहा हूं, सवाल नंबर इलेवेंथ आपके स्क्रीन पर ये रहा, इसका समय शुरू करते हैं अब जल्दी से। सिलोलिज्म, पांच जबरदस्त सवाल सिलोलिज्म के, दो दो निष्कर्ष वाले हैं, लेकिन हाँ स्टेटमेंट ज्यादा हो सकते हैं। जल्दी से, टाइम अप। देखो ओनली अ फ्यू, किसी से छुपा नहीं है कि ओनली अ फ्यू ऐसा कॉन्सेप्ट है जो बहुत ज्यादा प्रचलित कॉन्सेप्ट है और इसका बहुत ज्यादा डिमांड है आज के एग्जामिनेशन में, आज के टाइम में। सो, तीन स्टेटमेंट्स में दो हमने ओनली अ फ्यू रखा हुआ है। सवाल को सॉल्व करते हैं। बोला गया some Ertiga are Innova, that mean हम क्या करेंगे यहाँ पे सम का रिलेशन बनाएंगे एर्टिगा में और यहाँ पर इनोवा में, हमारे पास ये बन गया। आगे बढ़ते हैं, only a few Innova, Innova Safari, that means Innova और सफारी में हम सम बनाएंगे और साथ में यहाँ पर हम क्या करेंगे, रेस्ट्रिक्शन डाल देंगे इस तरीके से सम पार्ट में इनोवा के। Now some only a few Safari is eco sports, that means यहाँ पर हमारे पास इको स्पोर्ट्स आ गया, यहाँ पर इको ऐसे कर दीजिए बिकॉज यहाँ भी है, यहाँ भी है, दैट मींस यहाँ पे इको आइडेंटिफाई कर लीजिए अलग से, और यहाँ पे हमारे पास सफारी और इको स्पोर्ट्स में प्रतिबंध लग जाएगा सम का। तो some plus some not is equal to only a few, description में बता रखा है किस तरीके से होता है, क्या होता है। आगे ऑल इनोवा कैन बी, अब कैन बी का मतलब क्या होता है, पॉसिबिलिटी बोल रहा है। All Innova can be eco sports, क्या सारे के सारे इनोवा जो है वो इको स्पोर्ट्स हो सकते हैं क्या? बिल्कुल हो सकते हैं, बिकॉज इनोवा और यहां पर इको स्पोर्ट्स में कोई रिलेशन नहीं है। याद कीजिए नोट नंबर वन हमने लिखवाया है आपको कि जब भी किसी दो एलिमेंट में रिलेशन नहीं होता, संभावना में सारी बातें सही होती है, that means correct answer is first one. आगे बढ़ते हैं, फ्यू एर्टिगा और सफारी, फ्यू मतलब क्या होता है सम, इसका मतलब क्या है सम, बोला सम एर्टिगा और सफारी, क्या कुछ एर्टिगा सफारी है? हम बोलेंगे ना भैया है तो नहीं, होने की संभावना के बारे में पूछते हैं अगर आप, तो हम कह देते हैं हाँ भाई कुछ एर्टिगा जो है सफारी हो सकते हैं, लेकिन है अभी वर्तमान में नहीं। That means only few, that means only first conclusion follows, that means option number A is the correct answer here. This is how we need to answer the question. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर आपको, ठीक है, सवाल नंबर आपका यहां पे बारह आपके स्क्रीन पे ये रहा है, इसका समय शुरू करते हैं अब जल्दी से। स्टेटमेंट यहां पे चार, निष्कर्ष सिर्फ दो, बहुत बेहतरीन, जल्दी।
टाइम अप, टाइम अप, एकदम पार्टिसिपेट करना जबरदस्त तरीके से भाई। सवाल में कहा गया है all iPhone are one plus. अब यहां भावुक मत हो जाना वन प्लस और आईफोन के चक्कर में। <laughs> बोला गया all iPhone are one plus, मैंने यहां वन प्लस ऐसे लिख दिया है। Only a few one plus are Samsung, that means कि वन प्लस और सैमसंग में ऐसा रहेगा और सम का भी रिश्ता रहेगा और सम नॉट भी यहाँ पे रहेगा, that means ऐसा कुछ बनेगा। ऑल सैमसंग आर मोटो, सारे के सारे सैमसंग जो है वो मोटो हैं, ऐसे ड्रॉ कर लिया हम लोगों ने। फिर बोल रहा है ओनली अ फ्यू मोटो और नोकिया, that means मोटो और नोकिया में यहाँ पर सम रहेगा और साथ ही साथ यहाँ पे सम नॉट भी रहेगा, मतलब कि ऐसा रिलेशन बनेगा। अब हमारे पास दो निष्कर्ष है, बोल रहा all iPhone can be Samsung, क्या सारे के सारे आईफोन सैमसंग हो सकते हैं क्या? काहे नहीं होंगे भैया, ये बताओ काहे नहीं होंगे? बिकॉज आईफोन यहाँ पर है, सैमसंग यहाँ पर है, नो का भी क्या है, नो रिलेशन है। अगर नो रिलेशन है संभावना में बातें क्या हो जाएंगी सही, दैट मींस पहला ट्रू है। Few one plus are Moto बोल रहा है कुछ ऐसे वन प्लस हैं जो मोटो हैं, हम बोलेंगे हाँ बिल्कुल इस बार तो ये सही है भाई, बिकॉज फ्यू का मतलब क्या होगा, some, some Moto, some iPhone, sorry some one plus are Moto, हम बोलेंगे बिल्कुल सही बात है, दैट मींस यहाँ पर बहुत सही, that means correct answer option number E. I hope idea is clear to everyone. I hope एकदम जबरदस्त चल रहा होगा आपका आइडिया, कोई भी मिस्टेक नहीं करेंगे। जो बच्चे ऑलरेडी जानते हैं वो सारी बातों को सही करते हुए चलेंगे। सवाल नंबर तेरह आपके स्क्रीन पर ये रहा है, इसका समय शुरू करते हैं अब जल्दी से। रीजंस के साथ, रीजंस के साथ जानकारी हासिल करना है, सिर्फ सवाल को बस सॉल्व करना हमारा मकसद नहीं होना चाहिए। सवाल में हर चीज का रीजन मैं देते चला जा रहा हूं, क्यों ये रॉन्ग हो रहा है, क्यों राइट हो रहा है, ये संभावना में क्यों जाके सही हुआ, बिकॉज नो रिलेशन है, या फिर जहां पे जो भी रीजन बन रहा है मैं बोलते चला जा रहा हूं, तो आप उसको नोट डाउन भी कर सकते हैं साथ ही साथ जल्दीबाजी में। All Sonatas are Fastrack, that means यहां पर हम क्या करेंगे, ये रहा सोनाटा और ये रहेगा फास्ट ट्रैक। आगे बढ़ते हैं, बोल रहा है कि all Fastrack are Titan, that means कि फास्ट ट्रैक यहां, टाइटन यहां। आगे बढ़ते हैं, only a few Titan are fossils, that means कि हमारे पास टाइटन ये रहा और यहाँ फॉसिल्स है। देखिए फास्ट ट्रैक है, देखिए एफ का यहाँ फास्ट ट्रैक कर दीजिए, ये आपका फॉसिल है और ओनली अ फ्यू लगाया गया, दैट मींस हम टाइटन और फॉसिल्स में हम क्या करेंगे, सम भी लगाएंगे और सम नॉट भी लगाएंगे। ये हमारा जो एरिया हमने दिखा दिया है कि ये एरिया जो है क्या है, रेस्ट्रिक्टेड है। अब हमारा दो निष्कर्ष से बोला नो सोनाटा इज फॉसिल्स, ये तो भाई गजब बोल रहा है, ये तो गजब का पाप कर रहा है। सोनाटा और फॉसिल्स में यहाँ रिलेशन ही नहीं है भाई। जब सोनाटा और यहाँ पर फॉसिल्स में रिलेशन नहीं है, मतलब सारी वास्तविक बातें गलत हो जाएंगी, मतलब कि जब रिलेशन ही नहीं है तो यहाँ पर no Sonata is a fossil is a wrong conclusion. कोई भी बात बोल दे, सोनाटा और यहाँ फॉसिल्स में रिलेशन नहीं है, रिलेशन नहीं है तो सही नहीं करेंगे, ध्यान रखिएगा। तो पहला wrong. All Fastrack can be fossil, क्या सारे के सारे फास्ट ट्रैक जो है वो फॉसिल्स हो सकते हैं क्या? बिल्कुल हो सकते हैं, संभावना में कोई रोक टोक है नहीं यहाँ पे, तो ऑफकोर्स यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेकंड ट्रू, दैट मींस कि only conclusion number second follows, that means option number B is the correct answer for this question. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर आपका यहां पर लेके आता हूं, सवाल नंबर चौदह, जल्दी से, सवाल नंबर चौदह जल्दी क्विक। जो बच्चे फ्रेशर हैं उनको भी ध्यान रखना है कि वो भी इस तरीके से डिस्कशन जब होता रहेगा, बार बार जब नो रिलेशन आएगा सामने आपके, या फिर बार बार आपके पास जो भी कॉन्सेप्ट आएगा उसको देखते हुए हो सकता है कि आप बहुत कुछ सीख जाएं। और साथ में कॉन्सेप्चुअल क्लास अभी से लगातार कर लीजिएगा please. Some grapes is orange, यहाँ पे ओनली अ फ्यू कुछ नहीं डाला गया, बहुत ही सिंपल स्टेटमेंट है। Try out to solve the question, बहुत ही ईजी निष्कर्ष भी दिए गए हैं। आइए देखते हैं। पहले कह रहा है सम ग्रेप्स इज ऑरेंज, बोला कुछ ग्रेप्स ऐसे हैं जो ऑरेंज है, हमने कहा ठीक है अच्छी बात है।
दैट मींस कि सम का रिलेशन यहाँ पे होगा। Some grapes is orange and then all orange are mango and then all mangoes are apple, ऐसा कुछ बन रहा होगा। ये आपका वेन डायग्राम है, बहुत ही सिंपल वेन डायग्राम है इस बार। आगे बढ़ते हैं, निष्कर्ष के बारे में बात करते हैं। सम ग्रेप्स इज एप्पल, बोला कुछ ग्रेप्स एप्पल हैं, बोलेंगे हाँ बिल्कुल सही बात है। सम मैंगो इज ग्रेप्स, कुछ मैंगो ग्रेप्स हैं क्या, कुछ मैंगो ग्रेप्स हैं क्या, बिल्कुल है भाई। तो दोनों दोनों यहाँ पे ट्रू है, that means correct answer both first and second follows. Option number is the correct answer for this question. आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर आपके पास 15 आपके स्क्रीन पे ये रहा, इसका समय शुरू करते हैं अब जल्दी से। सोलर सिस्टम दिख रहा था <laughs> और ये देखो सम का तीन स्टेटमेंट ध्यान से करना, बहुत अच्छा सवाल है ये वाला, बहुत बढ़िया सवाल है यार। ठीक है चलो नेक्स्ट सवाल जो कह रहा है वो कह रहा है कि some ox is bull, some bull is goat, some goat is trees. ये आपका स्टेटमेंट है, सम का रिलेशन है। आइए देखते हैं बहुत सुकून से। Some ox are bull, some bull are goat, some goat are trees. ये आपका सम का रिलेशन है। जो बच्चे मुझसे लगातार जुड़े हुए होंगे उनको याद होगा कि ये सबसे पहला सिलोलिज्म में जब पहला सवाल जो मैं कराता हूं वो इसी कॉन्सेप्ट पे रहता है। सम का रिलेशन का तीन स्टेटमेंट रखता हूं मैं और वहीं पे चर्चा शुरू होती है। सिलोलिज्म का पहला सवाल जो मैं डिस्कशन करता हूं, बेसिक कॉन्सेप्ट को डिस्कस करने के बाद वो मैं इसी सवाल से करता हूं, बिकॉज इस सवाल में तो खैर उन बच्चों से अगर गलती होगी तो मैं कई सही बता रहा हूं, मैं माफ नहीं करूंगा जिन्होंने ऑलरेडी लेक्चर्स कर रखे हैं ऑलरेडी बेसिक कॉन्सेप्ट वाले। और मुझे लेकिन गलती क्यों होगा, मतलब मुझे पूरा सौ परसेंट भरोसा है कि वो लोग गलती कर ही नहीं सकते। आइए देखते हैं। बोला नो ऑक्स इज ट्री, बोला कोई भी ऑक्स ट्री नहीं है। यहां पर जो बच्चे फ्रेशर हैं वो मिस्टेक कर सकते हैं, उनको लगेगा हाँ भाई एकदम सर बकलोल आदमी है, बिल्कुल सही बोल रहा है। अगर मैं इसको बोल दूं कि ये गलत है तो आप में से बहुत सारे बच्चे जो फ्रेशर होंगे, जो पहली बार शायद इस चैप्टर को देख रहे होंगे या फिर बहुत ज्यादा करीब से नहीं जानते होंगे इस चैप्टर को, वो बोलेंगे एकदम मास्टर बकलोल आदमी है ये भाई, कहां कोई ऑक्स यहाँ ट्री है, बिल्कुल सही तो कह रहा है वो सर, फिर भी मास्टर को उसको काट दिया गलत। तो ये नहीं है लेकिन ऐसा कुछ भी। Syllogism is all about the discussion of relation of elements, मतलब यहां पे हम एलिमेंट्स के रिलेशन के बारे में चर्चा करते हैं और हमारे पास according to the given statement और you can say according to the Venn diagram we don't have any relation between this ox and tree. हमारे पास ऑक्स और ट्री को लेके कोई भी रिलेशन नहीं है, जबकि ये चैप्टर सिलोलिज्म का जो चैप्टर है ये पूरी की पूरी बातें जो करता है वो रिलेशन के बारे में बात करता है। हमारे पास जब ऑक्स और ट्री के बारे में कोई रिलेशन मालूम ही नहीं है तो जो भी बातें हम करेंगे वो संभावनाओं में करेंगे, ठीक है ना। मतलब हमारे पास जो यहां पर ऑक्स और ट्री है इनके बारे में जो भी बातें करेंगे हम कहां करेंगे, संभावना, बिकॉज रिलेशन नहीं है। रिलेशन नहीं है मतलब किसी भी प्रकार का वास्तविक बात तो सही हो ही नहीं सकता, किसी भी प्रकार का वास्तविक बात सही नहीं होगा। इस बात को हमेशा के लिए लिख लेना, कहीं बादल बना के बहुत काम आएगा, बादल बना के लिखना पक्का बता रहा हूं मैं, नोट की तरह हो जाता है वो सारा खेल। तो पहला यहाँ पे रॉन्ग हो गया। दूसरा, all trees are bull is a possibility, क्या सारे के सारे ट्री जो है वो बुल हो सकते हैं क्या? अब देखो ट्री और बुल में भी कोई रिलेशन नहीं है। जब भी किसी दो एलिमेंट में रिलेशन नहीं होता है तो मैंने क्या बोला, वास्तविक, और तीन ही बातें हैं सिलोलिज्म बता दे रहा हूं मैं, तीन ही बातें हैं पूरे सिलोलिज्म में, तीन नोट लिखवाया करता हूं मैं हमेशा पेड क्लास में, जब भी पढ़ाता हूं सिलोलिज्म को बेसिक कॉन्सेप्ट तो तीन नोट लिखवाता हूं वहां पे। पहला ही नोट कहता है नो रिलेशन, मतलब जैसे मेरे पास यहाँ पे ट्री और बुल में रिलेशन नहीं है, गॉट और गोट और यहाँ पे हमारे पास ये ऑक्स में रिलेशन नहीं है, ऑक्स और ट्री में रिलेशन नहीं है, ट्री और ऑक्स में रिलेशन नहीं है। तो इन सिचुएशन में उनके बीच के तमाम वास्तविक बातें गलत और तमाम संभावित बातें क्या हो जाएंगी, सही हो जाएंगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे संभाव, यहाँ पे वास्तविक बात कहा गया ऑक्स और ट्री में रिलेशन नहीं था, हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे गलत करना पड़ेगा। ट्री और यहाँ पे बुल में हमारे पास क्या, क्या दिया गया, संभावना लगा दिया गया, रिलेशन नहीं था, संभावना में बातों को क्या कर देंगे, सही कर देंगे। That means correct answer is only second follows, that means option number B is the correct answer for this question. I hope idea is clear, I hope idea is clear to everyone, ठीक है ना। एकदम बादल बना के लिखना है, बादल नहीं बनाओगे तो समझ लो दिक्कत हो जाएगा फिर। <laughs> ठीक है, आगे बढ़े, सवाल नंबर 16 से 18 की बात करते हैं। ठीक है, सवाल नंबर 16 से 18 की बात करते हैं। अभी सवाल बहुत हैं, सवाल ताबड़तोड़ बैटिंग करेंगे पर मसला क्या है, अगले सवाल की अगर बात करें तो ये सवाल जो है ना, इसको बोलते हैं हम लोग कंपैरिजन पजल। और ये कंपैरिजन पजल के सवाल जो होते हैं ये आपके प्री के परीक्षा में मतलब 2 से 3 नंबर का एक सवाल डाल देगा। मतलब मैंने बोला था ना कि प्लान ए प्लान बी बना के रखना। प्लान बी जो होता है वो ये होता है कि मिसलेनियस का सवाल मान लो 13 कर दिया उसने, और उन्होंने ज्यादा सवाल किसका पूछ दिया, मतलब कि आप कह सकते हैं 22 सवाल पूछ दिया पजल सिटिंग अरेंजमेंट के साइड से। तो एक बड़ा सवाल आपको यहां दे देंगे, मतलब एक छोटा सवाल यहां दे देंगे, 4 बड़ा सवाल और एक छोटा सवाल डाल के दे देंगे। मतलब कि 3 सवाल पंद्रह, पांच पांच नंबर का 15 नंबर, एक सवाल 4 नंबर का, एक सवाल 3 नंबर का, तो हो गया ना 15 7 22 नंबर। तो उस तरह का जो 3 नंबर का सवाल होगा वो ऐसा कुछ होगा। इसलिए मैंने क्या किया, इस सवाल को 3 नंबर का रखा है, 16 17 18, 3 सवाल इसमें होंगे, एक एक नंबर का तीनों सवाल होगा। लेकिन इसको सॉल्व करना पड़ेगा आपको पहले, ठीक है ना। आइए देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं, एक बार ट्राई कर लीजिए आप लोग पहले, ठीक है ना। संदीप कह रहे हैं सर आपने दो फैमिली के एग्जाम्पल समझाया था। <laughs> नहीं, मैंने वो शर्मा जी वर्मा जी कॉन्सेप्ट है, कभी आ, मौका मिले तो जीरो हीरो कॉन्सेप्ट, जो जीरो टू हीरो जो बैच है उसमें जाके इस कॉन्सेप्ट को सीखना, जिन बच्चों ने नहीं देखा अभी तक जीरो टू हीरो। या फिर मैं जब पेड क्लास में पढ़ाता हूँ तो बेसिक कॉन्सेप्ट, जब भी बेसिक कॉन्सेप्ट की चर्चा होती है तो सिलोजिज्म के अंदर मैं शर्मा जी वर्मा जी कॉन्सेप्ट जरूर डिस्कस करता हूँ, और बड़ा मजेदार कॉन्सेप्ट है, उससे समनोट का पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो उसको कह सकते हैं आप, समनोट का सारा पाप धुल जाता है। आइए सवाल के बारे में बात करते हैं। बोल रहा है A gets more than more marks than B, है ना, तो मतलब ए का जो मार्क्स है वो ग्रेटर है किससे, बी से, मतलब A is greater than B हम कह सकते हैं, है ना, बट लेस देन सी है। बट किसके लिए काम करेगा, पहले एलिमेंट के लिए हमेशा। ये तकनीक है, यही तकनीक आपको हेल्प करती है। क्या कह रहा है कि A gets more mark than B but less than C, that means A का जो मार्क्स है वो ग्रेटर है बी से, लेकिन वो किससे कम है, ए का मार्क्स सी से, that means C will be here, C जो होगा ग्रेटर होगा ए से, C is greater than A and B both now. आगे बढ़ते हैं, अगला कह रहा है D gets less marks than E, D जो है वो ई से कम मार्क्स ग्रैब करता है, that means E is greater than D हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, बट मोर देन ए, लेकिन ये ए से ज्यादा नंबर है, किसका, किसके बारे में बोला है, डी के बारे में। जो डी का नंबर है वो किससे ज्यादा है भाई, तो ए से ज्यादा है, that means ये तो कंफर्म है कि सी के बाद यहां पर, अब देखो ए से ज्यादा है, इसका मतलब कि हमारे पास सिचुएशन क्या होगा, सी होगा, फिर ए आए, फिर यहाँ पे ई और डी आ जाएगा, फिर ए बी हो सकता है, या फिर ई डी, फिर सी, फिर ए ऐसा आ सकता है, पॉसिबिलिटीज बन जाएंगी यहाँ पर। अब क्या कह रहा है, उसने बोला साफ साफ कि भाई D gets less marks than E, D का जो मार्क्स है वो ई से कम है, बट मोर देन ए, लेकिन ये जो डी है इसका मार्क्स ए से क्या है, ए से ज्यादा है डी का मार्क्स। दैट मींस ई का जो मार्क्स होगा वो भी ए से ज्यादा होगा। दैट मींस सिचुएशन कुछ ऐसा हो सकता है कि हमारे पास सी है, या मतलब इन द सेंस ऐसा हो सकता है कुछ ई ग्रेटर देन डी, एक ऐसा बन सकता है, और दूसरा बन सकता है ऐसा कि सी के बाद हमारे पास ई आ गया, फिर यहाँ पर डी आ गया, फिर यहाँ पर ए आ गया, फिर यहाँ पर बी आ गया। Let's find out the next clue. कह रहा है next C gets less marks than D, और सी का जो मार्क्स है ना वो डी से कम है। दैट मींस सी का मार्क्स जो है वो डी से कम है। डी से अगर कम है तो सी यहां नहीं आ सकता। दैट मींस ये प्रोजेक्शन क्या हो गया आपका, रॉन्ग हो गया, संभावना निकल गया। और ये क्या हो गया, पास, बिकॉज सी का मार्क्स जो है वो डी से कम है, साफ साफ मेंशन कर दिया उसने। नाउ सी स्कोर्स 150, सी का जो स्कोर है कितना, 150, <clears throat> वाइल डी स्कोर्स 200, जबकि डी का स्कोर जो है वो 200 है। समझिएगा बात को ध्यान से। आउट ऑफ 300, 300 में से इसका मार्क्स जो है वो 200 है, इसका मार्क्स 150। इतना ही इंफॉर्मेशन आपके पास था, आपने ड्रॉ कर लिया। आगे बढ़ते हैं। अब इस पे आधारित तीन सवाल देखिए क्या पूछेगा आपसे। हु गेट्स हाईएस्ट मार्क, तो हमें मालूम चल चुका है कि हाईएस्ट मार्क जो है ई के पास है। दैट मींस करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number E, C, option number C is clear, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 17 कह रहा है हु गेट्स लोवेस्ट मार्क, तो हमारे पास आई थिंक इसका भी आइडिया क्लियर है कि बी के पास जो है वो लोवेस्ट मार्क्स है। तुम क्या मार्क करेंगे यहाँ पर, ऑप्शन नंबर आपके पास जो है ऑप्शन नंबर ई है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल हमारे पास जो है वो कह रहा है यहाँ पर 18 नंबर क्वेश्चन कह रहा है इफ ए स्कोर्स 80 मार्क्स, अगर मान लो ए का स्कोर 80 है, then what is the score of what, what is the mark of B scored. मतलब अगर ए का स्कोर 80 है, ध्यान समझिएगा, अब यहाँ पे ऑप्शन का बहुत बड़ा खेल होगा, तो हमें याद है कि बी सबसे जब सबसे लोवेस्ट स्कोर करना चाहिए। दैट मींस कि इतना तो कंफर्म हो चुका है कि 80 अगर ए का स्कोर है और बी सबसे लोवेस्ट पर्सन है तो बी का जो स्कोर होगा वो 80 से कम होगा। 80 से कम का मतलब ये तो होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं। दैट मींस करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए 60। बात खत्म है। तो अब सोचिए एक बार आपने उसको ड्रॉ कर लिया और सवाल कठिन नहीं है, सवाल बहुत ईजी था ये वाला। ये किसको कंपैरिजन से पजल कहते हैं, छोटा सा कंपैरिजन करना है, वो कौन ज्यादा कौन कम, छोटा संभावना कई बार निकल के आता है। ऐसे यहाँ पे निकल के आया कि भाई सी ए बी है और यहाँ पर सी से पहले आपका जो है वो ई और डी वाला ग्रुपिंग जो था, ये ई हमारा ये हो सकता है सी से पहले आ जाए या सी के बाद आ जाए, ये दोनों। तो एक बार हमने पहले रख दिया, एक बार बाद में रख दिया। उसने कंडीशन डाला कि भाई जो सी है, C gets less marks than D, C जो मार्क्स है सी का वो डी से कम है, तो डी से कम तो यहाँ दिख रहा है, यहाँ तो सी से सी से सी का जो मार्क्स है वो डी से ज्यादा दिख रहा है, इसलिए कैंसिल हो गया, ये सही हो गया। अब जब ये सही हुआ उसके कुछ मार्क्स बताए गए, फिर बोला गया बी का बताइए किसी का कौन हाईएस्ट है कौन लोवेस्ट है, और बी का फिर मार्क्स पूछ दिया। तीनों सवाल के आपके जवाब आपको मिल चुके हैं, ठीक है, क्लियर है बात। So I am trying to discuss all sort of questions. मैंने आपको पजल्स भी डिस्कस किया है और मैं कोशिश करूंगा हर तरह के सवाल अभी आपको डालता रहूं इसमें, ताकि आपको इस मॉक डिस्कशन में और क्रैश कोर्स में, ताकि आपको हर चीज क्लियर होता चला जाए। सवाल नंबर 19 आपके स्क्रीन पे है, कोशिश कीजिए सवाल को सॉल्व करने का। सवाल में क्या बोला ध्यान से पढ़िए, सवाल को सॉल्व कीजिए, इसलिए इसमें समय लगा देता हूं जल्दी से।
<clears throat> जल्दी क्विक, एनर्जी में कमी नहीं होना चाहिए भाई, एनर्जी में कमी नहीं चलेगी, बिकॉज जब तक जिद नहीं है, जब तक घिसने का क्षमता नहीं है, तब तक जीतता कोई नहीं है। किसी के पास कोई कैप्सूल या चूरन नहीं है, मतलब मेरे पास आओगे सर कोई कैप्सूल चूरन दे दो, नहीं हो पाएगा यार, पॉसिबल ही नहीं, मेरे पास वो कुछ है ही नहीं। वो चीजें क्या है, बस कॉन्सेप्ट एक ताकत है, सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट ताकत है, शार्पनेस उसमें अगर रहनी चाहिए रहेगी अगर, और घिसने की क्षमता है, तब जाके आप क्या कर सकते हैं, कोई चीज को जल्दी जल्दी पढ़ सकते हैं, या उसे डिसीजन, डिसीजन मेकिंग आपकी जल्दी रहेगी। अच्छा अच्छा इसका मतलब तो ये बोल रहा है, अनुभव वहां पे आएगा। तो अनुभव गेन करने का मतलब बस प्रैक्टिस कीजिए। कोई आठ महीना छह महीना तीन महीना कुछ नहीं होता है। अगर आपके पास समय कम है तो उसको वहां पे एफिशिएंसी बढ़ा दीजिए आप। मैंने आज भी बताया क्लास में कि भाई साहब देखो, अगर पचास दिन है, जो बच्चे, जिन बच्चों को लगता है कि मैं तो अभी नया हूं, पचास दिन को सौ दिन मान लो ना, उसमें एफिशिएंसी बढ़ा दो ना, टाइम एंड वर्क में पढ़ते हो ना, एफिशिएंसी बढ़ गया इंसान का, बस वही करना आपको यहाँ पे, ठीक है। आइए सवाल के बारे में बात करते हैं। बोला all the even value of, uh, values, value digit of the following number are increase by one and all the odd, uh, digit value are decrease by one, then what will be the sum of fourth number from right hand side and fifth number from left hand side. Number of element कितना है यहाँ पर हमारे पास, तो हम बोलेंगे भाई हमारे पास चार और पांच चार नौ है, समझिएगा नौ हमारे पास वैल्यू यहाँ पर है, तो चार दो बार रिपीट हुआ है, बाकी कुछ भी रिपीट नहीं हुआ है, ठीक है ना। तो दो तीन चार चार और लेफ्ट साइड से कितना बोला गया है। अब देखो हम क्या करेंगे, सबको नहीं चेंज करेंगे, बच्चे गलती क्या करेंगे यहाँ पर, सबको चेंज करेगा, अपने को सबको चेंज नहीं करना है। क्या बोला, then what will be the value. अब यहाँ पे सबको बोला all the even value will be, no we will have to increase by one and all the odd values will be decrease by one. हम ये सब नहीं करने वाले हैं बिकॉज बैल बुद्धि इस्तेमाल करना ही नहीं अपने को भाई। अपने को क्या करना है यहाँ पर, what will be the sum of fourth number from right hand side. Right hand side से फोर्थ क्या होगा, तो नाइन एट नाइन एक ही बार है ना, तो nine eight seven six six हो जाएगा, सिक्स यहां लिख दो। और लेफ्ट साइड से क्या, लेफ्ट साइड से फिफ्थ क्या हो जाएगा भाई, तो two three four four five पांच हो जाएगा। छह प्लस पांच कितना हो गया, ग्यारह, बात खत्म है। बिकॉज उसने बोला है साफ साफ कि भाई आपको यहां पर, अ, जो इवन डिजिट उसमें प्लस वन करना है और जो आपके पास ऑड है उसमें माइनस वन करना है, सॉरी ऑड में माइनस वन बोला गया है। तो हमारे पास राइट हैंड साइड से लेफ्ट साइड से जो फिफ्थ है उसमें क्या करेंगे, माइनस वन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। यहाँ पे छह चार दस हो जाएगा, फोर यहाँ किया हम लोगों ने, correct answer is option number B, ठीक है ना। जो इवन है उसमें हमारे पास सॉरी सात चार ग्यारह दोनों में बढ़ाना घटाना है, मतलब क्या हो गया देखो यहाँ पे मैं एक अप्रोच बताता हूँ आपको। यहाँ पर हमें दोनों में एक में बढ़ाना एक में घटाना, हमारे पास एक क्या मिला था ऑड नंबर, एक मिला हमें इवन नंबर, एक हमें मिला सिक्स, एक मिला हमें फाइव, एक में हमें जोड़ना एक में घटाना, क्यों घटाएंगे जोड़ेंगे भाई, डायरेक्टली हम यहाँ पे क्या बोलेंगे ग्यारह, सॉरी मैं जोड़ के दस क्यों बोल रहा हूँ, जोड़ के ग्यारह बोलना है मुझे, ग्यारह, that means correct answer option number D. मैं जोड़ने के बाद दस बोल रहा हूँ, नहीं ग्यारह होगा। मैंने क्या किया अभी यहाँ पर, हमने डायरेक्टली यहाँ पे मन में ही सवाल को सॉल्व किया। हमने क्या बोला, जो नंबर्स हैं उसमें क्या है, चार दो बार है, बाकी सभी नंबर एक एक बार है। तो मतलब ये क्लियर है कि एक वहां पे इस्तेमाल नहीं किया, अगर नौ डिजिट हमारे पास है तो चार सिर्फ दो बार इस्तेमाल किया गया तो दो लेफ्ट साइड देखा जाएगा तो दो तीन चार चार पांच, लेफ्ट साइड से पांचवा एलिमेंट पांच ही है। और राइट साइड से क्या है भाई हमारे पास, तो नौ आठ सात छह, तो छह मिलने वाला, तो आपके पास छह को घट बढ़ाओगे और आपके पास पांच को कम करोगे, बात एक ही पड़ जाएगी। इसका मतलब कुछ मत करो, डायरेक्टली आप यहाँ पे छह पांच दोनों को जोड़ दो, ग्यारह is the correct answer, option number D is the correct answer.
ठीक है ना, दोनों को जोड़ने का मतलब ही, दोनों को मैं हम प्लस वन माइनस वन करेंगे ही नहीं, हम टेक्निकल और एक, एक नंबर अगर दोनों ही यहाँ पे ऑड मिल रहे होते तो हम कुछ कर रहे होते, दोनों ही इवन मिलते तो भी कुछ कर रहे होते। लेकिन मसला क्या है कि एक ऑड है एक इवन है, हम एक इवन को बढ़ाएंगे, आपके पास ऑड को घटाएंगे, मतलब बराबर बात हो गया, plus one minus one cancel out हो गया, आउटपुट क्या निकल के आएगा ग्यारह, that means option number D is the correct answer. So I think जबरदस्त बातें समझ में आई होंगी। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के होमवर्क क्वेश्चन की। ये सवाल नंबर जो बीसवां है ये होमवर्क क्वेश्चन है। फिलहाल आप एक मैं तकनीक समझ रहे होंगे आप मैं क्या कर रहा हूं, मैं अभी सिटिंग अरेंजमेंट और पजल के सवालों को आपको दे रहा हूं होमवर्क के तौर पे, सिर्फ इसलिए दे रहा हूं ताकि आप सुकून से पहले सॉल्व कर लो। कुछ दिन यही सिलसिला चलेगा, सिटिंग और पजल के सवालों को होमवर्क दूंगा ताकि आप सुकून से सॉल्व करो। उसके बाद जब एक बार आपके पास कुछ आइडिया हो जाएगा तो मैं क्या करने वाला हूं, सिटिंग और पजल को भी यहाँ पे इन्वॉल्व करूंगा, कहां पे, इस मॉक डिस्कशन में या फिर कह सकते हैं इस क्रैश कोर्स बैच में। फिलहाल इस सवाल का स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी से कमेंट कीजिए, बताइए क्लियर है, डन डन डन, जल्दी चलिए, बहुत बढ़िया। तो आपने I think स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब मैं आगे बढ़ता हूं और बात करता हूं कि अब हमारे जो इंपॉर्टेंट डिस्कशन यहाँ पे है, जो हम जो करते रहते हैं, उसमें एक बहुत अहम बात है, मैं बार बार बोलता हूं मेंस के बारे में। ये स्कॉलर बैच भाई साहब लॉन्च हो चुका है, जो फर्स्ट टाइम एवर बैच है, स्कॉलर बैच, मतलब अपने आप में नाम भी क्लियर होगा, स्कॉलर बैच, दक्ष प्लस चैंपियन मिला के कह सकते हैं आप यहाँ पर एक स्कॉलर। दक्ष मतलब डीआई क्रैकर, दक्ष मतलब दक्ष वाले सर, चैंपियन मतलब चैंपियन सर, <laughs> तो मतलब ये वाली बात है, है ना।
नहीं सर आप कंटिन्यू करिए, बस इतना बताना भाई कि देखो ताबड़तोड़ माहौल बना हुआ है, ठीक है, नहीं आप इसको कंटिन्यू रखिए,
ठीक है, हाँ हाँ हाँ, तो क्या
ठीक है। तो बस इतना कहना भाई, देखो इसके जस्ट बाद अब हाँ अब मैथ्स, अब मैथ्स शुरू होने वाली है।
Maths का शुरू होने वाला है, हाँ।
हाँ बिल्कुल बेस्ट टीचर तो मतलब मैं reasoning वाले हैं ही है, मतलब देखो कमेंट आ रहा है सर, वो बोल रहे थे, है ना।
अच्छा अच्छा, कमेंट आ रहा है,
तो इसके जस्ट बाद मैथ्स शुरू होने वाली है, ठीक है।
हाँ।
बस दो मिनट का वेट हम करेंगे सर, जैसे ही खत्म करते हैं अगला सेशन आपका मैथ्स का, ठीक है।
बस मैथ्स में जंप कर जाना है भाई तुरंत, वो तो करना ही, वो करेंगे ही ऑटोमेटिक, बिकॉज ताबड़तोड़ काम चल रहा है। सो ये बैच जो स्टार्ट होने वाली है, बिकॉज मैंने अभी कुछ देर पहले भी डिस्कशन में भी कहा मैंने आपको कि जिस वक्त हम ये मॉक डिस्कशन यहाँ कर रहे हैं, क्रैश कोर्स यहाँ चला रहे हैं, इस वक्त में दो तीन घंटे निकाल के आप क्या करना है, मेंस की तैयारी में भिड़ जाना है। बिकॉज उस पचास हजार में आना मकसद नहीं है यार, मकसद है उस पांच हजार में आना। उसके लिए कुछ अलग काम करना पड़ेगा ना। अलग वो काम क्या हो जाएगा, अलग काम यही है कि हम अभी से मेंस पे काम करें। मेंस में दो बहुत खतरनाक एरिया होता है, डीआई का और एक सिटिंग पजल का, उस पर काम करेंगे आप। यहाँ पे एक SBI clerk टारगेट बैच भी स्टार्ट हो चुका है, ये फ्रेशर्स के लिए खासतौर पर काम आएगा, जो बच्चे अभी बिगिनर हैं उनके लिए बहुत काम आएगा। और सिर्फ इस बैच से पढ़ के सिर्फ इसी एग्जाम के लिए नहीं, आने वाले और भी जो एग्जाम्स है उसके लिए भी तैयार हो चुके होंगे आप। और इन सब चीजों को आप यहाँ पे पाएंगे, कहाँ पे, बैंक महापैक में। और बैंक महापैक में एनरोल करने का मतलब है कि आपके पास ये बैच भी मिल जाएगा, ये बैच मिल जाएगा, और बाकी जितने बैचेज होते हैं अपने अगले एक साल के लिए, अभी डबल वैलिडिटी भी चल रहा है, तो सिक्स मंथ के फीस में आप वन ईयर का एक सब्सक्रिप्शन कर सकते हैं। उस सब्सक्रिप्शन में फायदा यह है कि आपको एक साल तक जितने भी बैचेज आएंगे बैंक के, चाहे वो प्री के हों, मेंस के हों, डिस्क्रिप्टिव हों, इंटरव्यू हो, तमाम बैचेज आपको वहां पे मिलते रहेंगे।
So of course you will have to I think मेरे हिसाब से इस बैच से मैं, मेरा खुद सोचो, हमारा और शानू का दोनों का बैच मिला है, फिर भी मैं बोलूँगा इस बैच से बेटर है कि आप यहाँ ले लो, बिकॉज इसमें तो आपको ये मिल ही जाएगा और इसमें ये बैच मिल जाएगा, तो अपने समय अनुसार आप उस चीज को यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए after this I am just signing off. Before signing off just tell you कि कहां पे इस चीज को एनरोल करना होगा, तो adda247.com या फिर अड्डा का ऐप। माय रिकमेंडेशन इज कि गो फॉर अड्डा का ऐप, बिकॉज वहां पे 77 will be converted into 78। एंड आपको क्या करना है, ये कोड इस्तेमाल करना है वाई वन डबल एट। इस कोड का इस्तेमाल करके आप मैक्सिमम डिस्काउंट ग्रैब कर सकते हैं, प्लस डबल वैलिडिटी का लाभ उठा सकते हैं। After this I am just signing off. मिलेंगे कल ठीक 8 बजे और ताबड़तोड़ इस तरीके से डिस्कस करेंगे सवाल को। जो भी चीज आपने नहीं सीखी है उसको इंप्लीमेंट कीजिएगा। कल मिलेंगे कुछ और ऊर्जा के साथ, जबरदस्त एनर्जी के साथ, और आप भी पार्टिसिपेट करेंगे। Thank you, bye bye.